दोस्तों, सर्दी आते ही लोगों में आलसपन दिखने लगता है। बच्चे हो या बड़े, सर्दी के दिनों में किसी का भी पढ़ने का मन नहीं करता। और दोस्तों, इसी दौरान एग्ज़ाम का सिलसिला भी शुरू होता है। ऐसे में दोस्तों, सर्दियों में आलस कुछ ज़्यादा ही सताता है और नींद तो जैसे पलकों पर इस इंतज़ार में रहती है कि ज़रा सा आराम मिले और आप सो जाएं। इसीलिए दोस्तों, पढ़ाई कर पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। ऐसे में दोस्तों, कई सारे बच्चे परेशान होने लगते हैं कि अब कैसे पढ़ाई की जाए। तो दोस्तों, ऐसे में आज हम लेकर आए हैं आपके लिए कुछ ऐसे टिप्स जिनको अगर आप यूज़ करें तो आपको पढ़ाई करते टाइम नींद नहीं सताएगी और साथ में आप इन टिप्स को अपनाकर आराम से पढ़ाई कर पाएंगे। तो दोस्तों, अगर आप भी इन टिप्स के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहें। तो दोस्तों, सबसे पहली हमारी टिप्स ये है कि आपको डेली सुबह एक्सरसाइज ज़रूर करनी चाहिए, जिससे कि आपका ब्लड थोड़ा सा वार्म अप हो पाए और आप भी एक्टिव रहें। तो इसीलिए दोस्तों, हमेशा सुबह उठकर मिनी एक्सरसाइज ज़रूर करनी चाहिए, जैसे कि दोस्तों सिटअप्स है, रिस्ट रोटेशन है, या फिर दोस्तों जो भी एक्सरसाइज आपको इजी लगती है आप उसे कर सकते हैं। दोस्तों, हमारी अगली टिप्स ये है कि हमेशा बैठकर ही पढ़ाई करें। इससे आपकी बॉडी में कई सारे सिस्टम एक साथ वर्क करते रहेंगे और साथ ही साथ इससे आपको नींद और आलस भी नहीं आएगा। और ऐसा भी देखा जाता है कि जो बच्चे बैठकर लिखते हुए पढ़ाई करते हैं उन्हें वो कंसेप्ट्स याद भी रहते हैं। इसके अलावा दोस्तों, हमारी अगली टिप्स ये है कि ठंड में हमेशा ही गर्म पानी पिए और गर्म और ताज़ा भोजन करें। दोस्तों, ठंड में गर्म पानी और गर्म लिक्विड और फूड आइटम्स का ही यूज़ आपको करना चाहिए। इससे आपकी बॉडी वार्म रहती है और आप आराम से आसानी से पढ़ाई कर पाते हैं। दोस्तों, हमारी अगली टिप्स ये है कि हमेशा ही पढ़ाई छोटे-छोटे ब्रेक्स और इंटरवल के साथ ही करनी चाहिए। इसका मतलब यह है दोस्तों कि पढ़ाई करते समय छोटे-छोटे ब्रेक्स लेते रहें, क्योंकि जब भी आप लगातार स्टडीज़ करते हैं तो आप थक भी जल्दी जाते हैं और साथ ही साथ इससे आप बोर भी जल्दी हो जाते हैं। इसीलिए दोस्तों, हमेशा ही छोटे-छोटे ब्रेक्स लेते रहें। दोस्तों, आप जब भी पढ़ाई करें आप एक रूटीन बनाकर पढ़ाई करें और जब भी उस टाइम आपको नींद आए तो उसके लिए आप अपने फेस को पानी से धो सकते हैं, जिससे कि आपको और नींद ना आए और अच्छे से ध्यान लगाकर आप पढ़ाई कर सकें। दोस्तों, इस पॉइंट से कई सारे बच्चे डिसएग्री भी होंगे, बट अगर आपको पढ़ाई करनी है तो आपको खुद को पंक्चुअल बनाना ही पड़ेगा। इसके अलावा दोस्तों, आपको अपना सबसे ज़्यादा प्रोडक्टिव और पीक टाइम भी पता होना चाहिए। पूरे दिन में ऐसा कौन सा टाइम होता है जब आप अपना काम सबसे बेस्ट तरीके से कर सकते हैं। और दोस्तों, ये टाइम अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग हो सकता है। जैसे कि दोस्तों, किसी के लिए सुबह, किसी के लिए शाम, किसी के लिए रात। तो उन स्टूडेंट्स को अपना प्रोडक्टिव टाइम पहचानना होगा। इसके अलावा दोस्तों, एक इम्पॉर्टेंट टिप्स ये है कि आपको अपना गोल हमेशा ही याद रखना चाहिए।
अगर आप दोस्तों अपने गोल और स्टडीज़ के लिए सिंसियर होंगे तो आपको ऐसी कोई दिक्कत देखने को ही नहीं मिलेगी। इसीलिए दोस्तों हमेशा अपने करियर और फ्यूचर गोल्स के बारे में सोचें कि अगर मैंने अभी पढ़ना छोड़ दिया तो इससे मेरा क्या लॉस होगा, और मैंने ये याद कर लिया या मैंने ये पढ़ लिया तो उससे मुझे क्या फ़ायदा होगा। और साथ ही में दोस्तों उन लोगों के बारे में भी सोचें जो आपके लिए इतनी मेहनत करके आपको पढ़ा रहे हैं। तो दोस्तों ये थी कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स जो कि आपको ठंड में पढ़ाई करने में मदद करेंगी। और दोस्तों ये टिप्स सिर्फ ठंड में ही नहीं, आप हर मौसम में फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके पास भी ऐसा कोई आइडिया है तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करें। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।